हेलो दोस्तों, welcome to main point study. I hope आप सारे के सारे ठीक हो। तो आज हम करने वाले हैं Class 9 के social science का मॉडल टेस्ट पेपर। ये प्रैक्टिस पेपर है, बिल्कुल आपके सपोर्टिंग मटेरियल के एंड में दे रखा है और इसको करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है सपोर्टिंग मटेरियल के एंड में जो आपका question paper दे रखा है, बहुत सारे क्वेश्चन इसमें से डिटोट कर आएंगे। तो इससे आपको पहली बात तो आपके बहुत सारे क्वेश्चन हो जाएंगे, दूसरा है कि आपको ये पता चल जाएगा कि एक्चुअल में पेपर को कैसे अटैम्प्ट करना है और कैसे करना है। और तीसरी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात जिसकी वजह से मैंने वीडियो बनाई, आपको पता है जैसे कि मैंने MOST IMPORTANT QUESTION की वीडियो बना रखी है, इकोनॉमिक्स की अलग, सिविक्स की अलग, जियो की अलग और हमारी जो हिस्ट्री है उसकी अलग वीडियो बना रखी है। तो वीडियो के बिल्कुल स्टार्टिंग में मैं बोल देता था कि आप है ना ये वाले क्वेश्चन करके जाओ बिना टेंशन के, एक भी क्वेश्चन आपका मिस नहीं होगा। तो बेसिकली ये जो पेपर मैं आपको करवा रहा हूँ ना, इसमें मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि हमारे जो question paper के अंदर जो मैंने मतलब वीडियो बनाई थी क्वेश्चंस की, उसमें से कितने परसेंट क्वेश्चन ऐसे हैं जो बिल्कुल सेम आए हैं, ठीक है। और बिलीव में आपके पैरों तले ज़मीन खिसक जाएगी जब आप देखोगे कि कितने क्वेश्चन सेम आए हैं, ठीक है जी। चलो तो डायरेक्टली हम चार नंबर वाले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, मतलब चार नंबर नहीं, सेक्शन डी पे आ जाते हैं। पहले हम मेजर मेजर क्वेश्चन करते हैं, फिर एमसीक्यू वगैरह की बात करेंगे, ठीक है जी। चलो तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है कि पांच ऐसे मेथड बताने हैं जिससे पॉवर्टी को हमारे कंट्री के अंदर रिड्यूस करा जा सकता है, ठीक है। तो ये जी हमारे इकोनॉमिक्स के MOST IMPORTANT QUESTION है, ठीक है, दिख रहा होगा आपको ये MOST IMPORTANT QUESTION economics है। इसके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पे आओ, दिख रहा है आपको एंटी पॉवर्टी मेजर है ना। तो एंटी पॉवर्टी मेजर यानी गरीबी को कंट्री में कैसे कैसे ख़त्म करा जा सकता है, ठीक है। आपको ये मार्किंग वगैरह दिख रही होगी, एक्चुअल में इसकी वीडियो मैंने पहले बना रखी है इसलिए आपको ये मार्किंग वगैरह दिख रही है। तो पहला तरीका गरीबी ख़त्म करने का ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा इकोनॉमिक ग्रोथ करो। जब आप इकोनॉमिक ग्रोथ करते हो ना तो पॉवर्टी जो है वो डिक्रीज़ होती है, तो ये पहला तरीका है। दूसरा तरीका है कि गवर्नमेंट ने बहुत सारे पॉवर्टी, एंटी पॉवर्टी प्रोग्राम चलाए हैं, ठीक है। बहुत सारे प्रोग्राम चलाए हैं गरीबी ख़त्म करने के लिए, जैसे प्रधानमंत्री रोजगार योजना, स्वर्ण जयंती ग्राम रोजगार योजना, रूरल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम, है ना। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है मनरेगा, ठीक है। मनरेगा वगैरह की भी स्कीम चलाई है गवर्नमेंट ने ताकि जो लोग हैं वो गरीबी से बाहर निकल सके, कि ऐसे लोगों को जॉब वगैरह मिल सके, ठीक है जी। इसमें ये बोला गया था, ये दो हज़ार पाँच में आई थी national rural employment guarantee act, ये दो हज़ार पाँच में आई थी, याद रखना। और ये इसमें क्या बोला गया था कि सौ दिन तक जॉब दी जाएगी लोगों को तीन सौ पैंसठ दिन में से, और अगर मान लो नब्बे दिन तक जॉब दे पाए और दस दिन तक नहीं दे पाए तो दस दिन के भी पैसे मिलेंगे। इसमें क्या है, वन थर्ड सीटें जो हैं वो वुमेंस के लिए रिजर्व है और स्टेट और सेंटर गवर्नमेंट ने अपने अलग अलग फंड वगैरह बना रखा है इसके लिए, ठीक है जी। और तीसरा तरीका क्या है कि लोगों को एजुकेट करके, चौथा तरीका है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जॉब वगैरह प्रोवाइड करके आप उनको गरीबी से बाहर निकाल सकते हो, ठीक है जी। और चौथा है कि ज़्यादा से ज़्यादा, पांचवा है कि ज़्यादा से ज़्यादा वुमेन को भी आप एम्पावर कर सको, वुमेन को भी आप क्या कर सको, पढ़ा सको, ताकि वुमेन जो है वो अपनी जनरेशन को पढ़ा सके, ठीक है जी। तो ये पांच तरीके हैं जिससे आप पॉवर्टी से बाहर निकल सकते हो।
ठीक है जी, आई होप ये बात आपको क्लियर हो गई। तो ये वाला क्वेश्चन हो रखा है हमारा, ठीक है। मेन पॉइंट यही है, मेन पॉइंट यही वाले हैं, ठीक है। बाकी जो मैंने आपको बोला कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जॉब दे के, ठीक है, और लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ा के, ये तो आप बना के लिख सकते हो, बट जो मेन पॉइंट है ना वो यही वाले देखेगी टीचर। जैसा नो। चलो आ जाते हैं नेक्स्ट वाले पे। ऊपर वाला भी देख लेता है कि poverty is the curse of humanity. इसमें बताना है कि पोवर्टी हमारे लिए क्यों ख़राब है, बना के लिखना है answer, क्योंकि आपको दिख ही रहा है ये एक वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन जैसा है, ठीक है। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आता है कि what are the fundamental right और फंडा राइट टू फ्रीडम के बारे में आपको बताना है, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है। पहले तो फंडामेंटल राइट्स क्या होते हैं, दो, चलो दिखा देता हूँ पहले तो मैं आपको कि ये क्वेश्चन जो है वो हमने करा हुआ है या नहीं कर रखा है। ये सिविक्स का है, ये रहा what are the fundamental right और फ्रीडम जो है, राइट टू फ्रीडम जो है उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है जी। तो फंडामेंटल राइट क्या होता है, those right which are enforceable by court are called fundamental right. Basically हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ऐसे राइट जिनका वायलेशन होने पर हम कोर्ट में जा सकते हैं उसको हम फंडामेंटल राइट कहते हैं। एंड फंडामेंटल राइट में जो राइट टू फ्रीडम है उसके बारे में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्या लिखा है वो भी देख लेते हैं। ये लिखा हुआ जी, है ना। तो राइट टू फ्रीडम के बारे में क्या है कि राइट टू फ्रीडम में क्या क्या चीज़ें आती है कि right to freedom of speech and expression, इकट्ठा होने की आज़ादी, यूनियन वगैरह फॉर्म करने की आज़ादी, कंट्री में कहीं भी रहने की आज़ादी, है ना, कुछ भी काम करने की आज़ादी, कहीं भी जाने की आज़ादी, कोई भी प्रोफेशन, कोई भी काम करने की, किसी भी चीज़ का बिजनेस करने की आज़ादी। यस और नो। तो यही था हमारा फंडामेंटल राइट और हमारे आ, मतलब राइट टू फ्रीडम में क्या क्या दे रखा वो भी हमने कर लिया, ठीक है जी। I hope ये बात आपको क्लियर हो गई हो। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं कि मेजर कंट्रोल बताने, climatical control, major control of the climate बताने हैं आपको, ठीक है जी। तो अब आ जाते हैं जियो पे। जियो के भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो हमने करे, ये देखो ये जियो की है, हाँ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जियो की है। तो ये रहा जी question number twenty five, what are the control affecting the climate of India. नीचे की तरफ आ जाते हैं, कौन कौन से फैक्टर जो हैं वो अफेक्ट करते हैं इंडिया के क्लाइमेट को या कंट्रोल करते हैं इंडिया के क्लाइमेट को, ठीक है। नीचे की तरफ आते हैं तो इसका answer जो है करवा रखा है मैंने, ये वाटर डिवाइड यानी ड्रेनेज वाला चैप्टर है, इसके बाद वाला ये रहा जी आपका answer, ठीक है। तो ये कौन कौन से फैक्टर है जो इंडिया के क्लाइमेट को अफेक्ट करते हैं, latitude, altitude, distance from the sea, oceanic current और रिलीफ फीचर, ठीक है। अब ये मैं एक्सप्लेन अगर आप चाहते हो तो वैसे मैं कर देता हूँ। लैटिट्यूड यानी जैसे जैसे आपकी हाइट बढ़ती, मतलब जैसे जैसे पहाड़ है, पहाड़ के ऊपर जाते रहोगे वैसे जैसे ठंड बढ़ती रहेगी, यस और नो। सी के डिस्टेंस, जितना आप सी के पास होगे उतना टेम्परेचर आपको डिफरेंट देखने के लिए मिलेगा। जैसे दिल्ली में आप रहते हो, एक्सट्रीम ठंड और एक्सट्रीम गर्मी फेस करने के लिए मिलती है, बट महाराष्ट्र में ना बहुत ज़्यादा गर्मी होती है ना बहुत ज़्यादा ठंड होती है, ठीक है। ओशनिक करंट जो लहरें होती है उसकी वजह से भी चेंज होता है क्लाइमेट वगैरह। और लैटिट्यूड, लैटिट्यूड का मतलब होता है जो आपको पता है ये लेटी हुई लाइनें जो होती है ना उससे भी बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। कैसे? सबसे बीचों बीच जो लेटी हुई लाइन है उसको कहते हैं इक्वेटर। इक्वेटर के पास जो एरिया होता है ना उस पर ज़्यादा गर्मी होती है। आप इसलिए देखोगे केरला के बीच के साइड में ना जो लोग होते हैं बहुत सारे अपने जो भारत जो इंडिया के हैं उनकी स्किन थोड़ी डार्क होती है, क्योंकि वो जो होती है बिल्कुल आप कह सकते हो सन को डायरेक्टली, सन की जो रेज है डायरेक्टली उनकी स्किन पे आती है, तो स्किन में एक वो होता है पिगमेंट होता है जिसको कहते हैं मेडेनिन।
तो मेडेनिन जब ज़्यादा होता है तो बेसिकली स्किन जो होती है वो थोड़ी डार्क हो जाती है, है ना, तो ये रीज़न है। चलो जी क्लियर हो गया। तो यानी ये वाला क्वेश्चन भी है। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है डीट्रिच ब्रैंडिस कौन था और इसमें ना फॉरेस्ट मैनेजमेंट में उसने क्या क्या सजेशन दिए थे। अब मैंने ना इसके chapter wise important question upload करे थे हिस्ट्री के, तो ये forest and wild life most important question है हमारे। तो यहीं कहीं डीट्रिच का भी क्वेश्चन होगा, ये देखो ये रहा। डीट्रिच ब्रैंडिस कौन था और उसको इन्वाइट क्यों किया गया था, तो इन्वाइट में सजेशन भी लिखे होंगे उसके, ज़रूर देख लेते हैं। तो डीट्रिच ब्रैंडिस कौन था, एक जर्मन एक्सपर्ट था, ठीक है, जो कि first general, first inspector general of the forest in India था। ये पूछा भी जा सकता है एक मार्क्स में। और उसको ब्रिटिशर ने इन्वाइट किया था इंडिया के अंदर। तो उसके क्या क्या सजेशन थे, देखो लिखा हुआ है सजेशन। पहला सजेशन उसका ये था कि एक प्रॉपर सिस्टम होना चाहिए, ठीक है, ताकि जो लोग हैं उनको ट्रेन किया जा सके, साइंस ऑफ द कंजर्वेशन मतलब क्या ट्रेन किया जा सके, और the system would be need legal sanction. इसका मतलब है कि कोई अगर उस सिस्टम को तोड़ता है तो उसको फेस करनी पड़ेगी जेल वगैरह, ठीक है। इसने साइंटिफिक फॉरेस्ट्री की बात करी थी, साइंटिफिक फॉरेस्ट्री की भी डेफिनेशन ऊपर लिखी होगी, और ये सारी की सारी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, डोंट वरी, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है आपको, ठीक है। साइंटिफिक फॉरेस्ट्री भी आपको यहीं कहीं मिल जाएगी, ठीक है। ये देखो ये रहा साइंटिफिक फॉरेस्ट्री, ठीक है। इसने बोला था कि जिस चीज़ की ज़रूरत है उसे कहीं उगाओ, बाकी जो है पेड़ वगैरह काट दो, जो फ़ायदे के पेड़ है वही उगाओ, ठीक है। इसने बोला था कि ट्रीज़ वगैरह and grazing had to restructure, जैसे मैंने बोला था सिर्फ टिम्बर वगैरह को उगाओ जो फ़ायदेमंद है, ठीक है, बाकी को काट दो। और उसने ये भी बोला जो भी बिना परमिशन के पेड़ वगैरह काटे उसको पनिश करो, ठीक है। और डीट्रिच ब्रैंडिस ने ही पहला इंडियन फॉरेस्ट सर्विस जो है 1868 में सेटअप किया था, ठीक है। और इंडियन फॉरेस्ट एक्ट भी यही लेकर आया था, कब, 1865 में, ठीक है। और देहरादून में उसने पहला इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट भी खोला था, जो भी जो कि आज भी है 1906 के अंदर, ठीक है। और साइंटिफिक फॉरेस्ट्री भी वहाँ पर वो पढ़ाता था, ठीक है। चलो नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं। तो यानी पाँच पाँच नंबर का तो एक भी क्वेश्चन जो है वो अलग नहीं है, एक एक क्वेश्चन जो है बिल्कुल डिट्टो है, ठीक है। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है हमारा सेक्शन सी पे आते हैं कि what are the main demand of the April thesis. जो अप्रैल थीसिस था उसकी मेन डिमांड क्या क्या थी उसके बारे में हम देखते हैं। तो आ जाते हैं जी हमारे अप्रैल थीसिस पे। तो अप्रैल थीसिस मैं दिखा देता हूँ पहले आपको, हिस्ट्री का ये हो गया। नीचे की तरफ आते हैं तो ये रहा जी हमारा अप्रैल थीसिस क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ठीक है। तो नीचे की तरफ अगर आए हम तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये रहा जी अप्रैल थीसिस। तो 1917 में हमारा जो बॉल्शेविक लीडर है जिसका नाम है व्लादिमीर लेनिन, ठीक है, वो रशिया के अंदर, मतलब रशिया से उसको, मतलब वो रशिया में वापस आया था और उसने बेसिकली थीसिस दी थी, ठीक है। उसने बात बोली थी अप्रैल थीसिस, अप्रैल में उसने कुछ बात बोली थी, क्या क्या। पहले तो उसने अप्रैल थीसिस में ये बोला था कि वॉर जो है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर उसको बंद कर देना चाहिए, जो लैंड है वो ट्रांसफ़र कर देना चाहिए किसानों को, और दूसरी बात है जितने भी बैंक है उनको नेशनलाइज कर देना चाहिए, ठीक है, क्योंकि सारे के सारे बैंक जो प्राइवेट थे उसको नेशनलाइज कर देना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है और कॉन्स्टिट्यूशन के फंक्शन बताओ। तो ये वाला क्वेश्चन भी पक्का होगा हमारा।
ठीक है, ये देखो, ये मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आपको करवा रखा है कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या है और कॉन्स्टिट्यूशन के फंक्शन क्या है। पहली बात तो कॉन्स्टिट्यूशन जो है सुप्रीम लॉ है, ठीक है, जो कि सिटीज़न और बेसिकली, अ, अ, गवर्नमेंट के बीच में रिलेशनशिप शो करता है। यहाँ आप ये भी लिख सकते हो कि सेट जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें रिटर्न रूल लिखे होते हैं जो कि सबको एक्सेप्ट करने होते हैं जो भी उस कंट्री में रह रहा होता है। कॉन्स्टिट्यूशन के दो काम हैं। पहली बात तो लोगों में ट्रस्ट और कोऑर्डिनेशन को बनाए रखना, ये कॉन्स्टिट्यूशन का पहला फंक्शन है। और दूसरा कॉन्स्टिट्यूशन ये भी बताता है कि किसके पास क्या पावर होगी, ठीक है। और साथ में हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो गवर्नमेंट की पावर पर लिमिट भी लगाता है, ठीक है जी। I hope ये बात आपको क्लियर हो गई हो। अब आते हैं जी नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे कि लोकसभा जो होती है ना वो ज़्यादा पावरफुल होती है राज्यसभा से, ठीक है। एक्सप्लेन करो। मैं आपको ये वैसे ही बता देता हूँ, ऑल दो आप जाओगे आपको यहाँ, अ, मतलब सिविक्स में आपको मिल जाएगा वाला क्वेश्चन ज़रूर। लोकसभा और राज्यसभा में डिफरेंस तो मैंने ज़रूर दिया होगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ठीक है। तो ये लोकसभा और राज्यसभा का मिल जाएगा, बट मैं आपको बता देता हूँ कि ये क्वेश्चन, अ, ठीक है, ढूंढ लेना, वो मिल जाएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जैसे मैंने बोला टेलीग्राम पे। लोकसभा क्या होती है? लोकसभा को हाउस ऑफ पीपल भी कहते हैं, राज्यसभा को काउंसिल ऑफ स्टेट भी कहते हैं। लोकसभा को ज़्यादा पावरफुल माना जाता है। पहले तो थोड़ा बहुत एक्सप्लेन कर देता है, इसमें इतने लोग हैं, इसमें इतने लोग हैं। 543 जो है वो हमारे लोकसभा के अंदर है, पहले 545 होते थे, पर 543 है राज्यसभा में, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 250 है, ठीक है। लोकसभा को ज़्यादा पावरफुल इसलिए माना जाता है क्योंकि मनी बिल में जो है ना ज़्यादा पावर हमारे लोकसभा के अंदर होती है, ठीक है। मनी बिल के अकॉर्डिंग ये आपको एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं कि गवर्नमेंट ने क्या-क्या स्टेप लिए हैं एडुकेशन जो होती है उसको इम्प्रूव करने के लिए, एडुकेशन का स्टेटस इंक्रीज, अ, इम्प्रूव करने के लिए, एडुकेशन को अच्छा करने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पढ़ाने के लिए गवर्नमेंट ने क्या-क्या स्टेप लिए उसके बारे में हम देखने वाले हैं, ठीक है। तो ये रहे, गवर्नमेंट ने अलग-अलग स्कीम खोली है, सर्व शिक्षा अभियान हो गया, मिड डे मील हो गया, ठीक है, राइट टू एडुकेशन हो गया, अ, राइट टू एडुकेशन का एक्ट, ये सारी की सारी जो है वो गवर्नमेंट स्कीम लेकर आई है, ठीक है जी। I hope ये बात आपको क्लियर हो गई हो। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं, डिस्क्राइब the food. अभी देखो, अभी आपको क्या समझ आया कि सेक्शन डी तो पूरा का पूरा उसमें से दिखाया, ये भी जो है, ये वाले, ये वाला जो मैं क्वेश्चन बोल रहा हूँ लोकसभा का, ये भी आपको मिल जाएगा, बट यार फिर अब मैं ऊपर नीचे ढूंढना पड़ेगा मेरे को, तो अब आपको विश्वास तो हो चुका कि पूरा का पूरा पेपर उसी में से है, तो अब देख लेना। अब हम आते हैं फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया क्या है। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आपको दोनों मिल जाएगा, बफर स्टॉक भी मिल जाएगा और पीडीएस सिस्टम भी मिल जाएगा, ठीक है। वही है हमारा बेसिकली क्या, एफसीआई, ठीक है। दिखा देता हूँ मैं आपको एक बार। हम्म, ये रहा जी बफर स्टॉक, ठीक है। अब देख लो ये क्वेश्चन क्या है। सबसे पहले तो फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया होता क्या है? फूड कॉरपोरेशन एफसीआई को को-, कहते हैं। इसका मेन काम क्या होता है? फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का सबसे ज़्यादा मेन काम यह है कि पहली बात तो बफर स्टॉक को क्रिएट करना इसका काम होता है, और बफर स्टॉक से जो गरीब लोग हैं उनको खाना पहुंचाना पीडीएस सिस्टम के द्वारा, ये भी फूड कॉरपोरेशन का काम होता है। इसका मेन काम यही होता है फूड को स्टोर करके रखना, और बेसिकली अगर कोई प्रॉब्लम वगैरह आ जाए फूड की, कहीं पर प्रॉब्लम आ जाए तो वहाँ पर फूड वगैरह पहुँचाना भी इसका काम होता है, ठीक है। चलो जी, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं कि रॉबर्सपियर के टाइम को रीन ऑफ टेरर क्यों कहा जाता है। तो रॉबर्सपियर के टाइम को रीन ऑफ टेरर इसलिए कहा जाता है, पहली बात तो रॉबर्सपियर का जो टाइम पीरियड था वो नाइन, सेवनटीन नाइन्टी थ्री से लेकर सेवनटीन नाइन्टी फोर तक था। उसने बहुत बुरे बुरे काम किए। क्या बुरे बुरे काम किए वो यहाँ, ये हमारे हिस्ट्री के नोट्स है, वेबसाइट पे आपको मिल जाएंगे, ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ। हाँ, ये वाला क्वेश्चन, हाँ ठीक है, मैं ये मानता हूँ ये वाला क्वेश्चन जो है वो मैंने नोट्स के अंदर पढ़ाया था, बट ये वाला क्वेश्चन MOST IMPORTANT QUESTION में मैंने आपको नहीं दिया था और मैंने यहाँ इंपॉर्टेंट भी नहीं लिखा, इसके अलावा बाकी सारे थे, ठीक है। तो, अ, सेवनटीन नाइन्टी थ्री से लेकर सेवनटीन नाइन्टी फोर के टाइम को रीन ऑफ टेरर कहा जाता है, क्योंकि जो रॉबर्सपियर था उसने बहुत बुरी तरीके से लोगों को पनिश करना शुरू किया और कंट्रोल करना शुरू किया। जो उसके पार्टी का नहीं था, उसकी सोच से एग्री नहीं करता था ना, उसको वो मार देता था, ठीक है, गिलोटीन पे चढ़ा देता था और ये सारी की सारी चीज़ें करता था, ओके, जो उसकी बात से सहमत नहीं होता था, और इसी वजह से सेवनटीन नाइन्टी फोर में उसको गिलोटीन पे भी चढ़ा दिया गया था, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हमारा कि इंडिया की बहुत बड़ी कोस्ट लाइन है, यानी ये जो है वो कोस्ट लाइन है इंडिया के नीचे, ठीक है, ये ऐसे करके है इंडिया, ठीक है, ऐसे पूरा जम्मू कश्मीर पड़ता है अपना नीचे, फिर ऐसे। तो इंडिया की जो कोस्ट लाइन है बेसिकली उसका हमें क्या फ़ायदा होता है उसके बारे में हम देखने वाले हैं। तो ये भी क्वेश्चन जो है वो होगा यहीं पर, क्योंकि फर्स्ट चैप्टर का ही क्वेश्चन है तो ये हमें यहीं मिल जाएगा। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है ना, तो ये क्वेश्चन मैंने नो-, ये रहा जी। इंडिया की बड़ी सी कोस्ट लाइन है तो इसका क्या फ़ायदा है? सबसे पहले तो इसके जो इकोनॉमिकल बेनिफिट है, क्यों, क्या इसके इकोनॉमिक वो है बेनिफिट? देखो सब ये वाला पॉइंट लिख देना कि इससे क्या होता है कि इंडिया की जो वेस्ट की कंट्री है और जो ईस्ट की कंट्री है वहाँ से इंडिया जो है वो ईजिली ट्रेड कर पाता है, ठीक है। तो इसीलिए इंडिया को बहुत ज़्यादा आसानी होती है उसकी सेंटर लोकेशन से, उसकी बड़ी सी कोस्ट लाइन से फ़ायदा ये होता है वेस्टर्न कोस्टल प्लेन से इंडिया वेस्ट से, वेस्ट की कंट्री से ट्रेड कर पाता है और ईस्टर्न कोस्टल प्लेन से इंडिया ईस्ट की कंट्री से ट्रेड कर पाता है, ठीक है जी। I hope ये बात आपको पता चल गई हो। तो बेसिकली, अ, ये वाला क्वेश्चन इंडिया की कोस्ट लाइन से इंडिया को क्या बेनिफिट होता है? इंडिया की जो वेस्ट कोस्ट लाइन है उससे इंडिया वेस्ट की तरफ ट्रेड कर पाता है, ईस्ट कोस्ट लाइन है उससे ईस्ट की तरफ ट्रेड कर पाता है। तो इसी वजह से जो लॉन्ग हमारी कोस्ट लाइन है इससे इंडिया को बहुत फ़ायदा होता है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं कि merit and demerit of democracy, या मेरिट और डीमेरिट, यहाँ मेरिट पूछा है, नीचे डीमेरिट पूछा है, तो ये मेरिट भी होगा डीमेरिट भी होगा। मैं दिखा देता हूँ, फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन ही होगा, देखो लिखा हुआ है second question, argument for democracy और आर्ग्यूमेंट अगेंस्ट, यानी मेरिट और डीमेरिट दोनों की दोनों आपसे पूछे गए हैं। तो डेमोक्रेसी के फ़ायदे भी होते हैं और डेमोक्रेसी के नुकसान भी होते हैं। तो दो फ़ायदे और दो नुकसान मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो डेमोक्रेसी के नुकसान देख लेते हैं। पहला है कि लीडर जो होते हैं डेमोक्रेसी में वो चेंज होते रहते हैं, जिससे की वजह से इंस्टेबिलिटी आती है, ठीक है। और दूसरा है कि democracy is all about political competition and power play, there is no scope of morality, जीतने के लिए कोई बंदा कुछ भी कर सकता है। तो ये भी एक प्रॉब्लम रहती है हमारे डेमोक्रेसी में। अब डेमोक्रेसी के फ़ायदे देख लेते हैं। डेमोक्रेसी का फ़ायदा ये होता है, डेमोक्रेसी इज़ बेटर, क्योंकि वहाँ पर, क्योंकि वहाँ की जो गवर्नमेंट होती है वो ज़्यादा अकाउंटेबल होती है। दूसरा पॉइंट यह है कि डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी जो है वो क्वालिटी डिसीजन मेकिंग करती है, मतलब डिसीजन को इम्प्रूव करती है, ठीक है जी, बढ़िया डिसीजन होता है डेमोक्रेसी के अंदर। ओके जी, अब आते हैं जी हमारे नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे कि मल्टी क्रॉपिंग क्या होता है। मल्टी क्रॉपिंग भी हमने करा हुआ है, ये भी इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है। इकोनॉमिक्स का चैप्टर नंबर वन जो क्वेश्चन है ना, उसी के अंदर है ये, चैप्टर नंबर वन के अंदर। ये वाला मैं आपको दिखा देता हूँ। हाँ ये वाला जो क्वेश्चन दिख रहा है ना, इसमें हमने मल्टी क्रॉपिंग करा था। मल्टी क्रॉपिंग का मतलब क्या होता है, एक साल में एक लैंड पर जब एक से ज़्यादा बार खेती करी जाती है तो उसी को हम मल्टी क्रॉपिंग कहते हैं, ठीक है। और मल्टी क्रॉपिंग में क्या होता है कि फर्टिलिटी थोड़ी सी कम हो जाती है, ये भी इसका फीचर है, और ये स्मॉल लैंड पे भी आप कर सकते हो, ठीक है जी। I hope ये बात आपको पता चलेगी। और डेफिनेशन लिखी है मल्टी क्रॉपिंग की और कुछ नहीं लिखना। अब आ जाते हैं जी एमसीक्यू पे, ठीक है। हाँ, सपोर्टिंग मटेरियल के हम एमसीक्यू पे आ जाते हैं। चलो जी आ जाते हैं हम एमसीक्यू पे। तो हमारा पहला एमसीक्यू है, वाइमार रिपब्लिक ने जो प्रेसिडेंट की पावर जो है for the suspension of the citizen right, कौन सी, मतलब कौन सा आर्टिकल यूज़ किया गया था? आर्टिकल 48, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि आइडेंटिफाई द कम्युनिटीज़, कौन कौन सी कम्युनिटी जो है वो बस्टर से रिलेटेड नहीं है। तो रायका जो है वो राजस्थान की है, तो वो बस्टर से रिलेटेड नहीं है, ठीक है जी। I hope ये क्लियर हो गया हो। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं कि कौन सा पेस्टलिस्ट ऐसी है जो माउंटेन से रिलेटेड है। तो मोनपास, भूटियाज, गद्दीज, ये तीनों की तीनों माउंटेन से रिलेटेड है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि मसाई जो है उसकी जो सोसाइटी है वो किन दो सोशल ग्रुप में डिवाइडेड है, सीनियर्स और वॉरियर्स। ये लड़ाई करते थे वॉरियर्स। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं कि एरिया वाइज बताना है कि सबसे बड़ी कंट्री कौन सी है, उससे छोटी कौन सी, उससे छोटी कौन सी है। ये आप मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में बताना। बड़ा सिंपल क्वेश्चन है ये, बड़ा सिंपल है, ठीक है। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं, ये मैच करना है, ठीक है। देखो जो आता है पहले वो मैच करो। हमको अपने को पता है आइलैंड सिर्फ एक है, लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार। उसमें अंडमान निकोबार नहीं दे रखा, लक्षद्वीप दे रखा है, तो फोर्थ का सी होगा। फोर्थ का सी सिर्फ एक में दे रखा है, तो यानी यही answer है। यस और नो। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं कि ऐसी कौन सी लेक है जो कि फ्रेश वाटर नहीं है। वुलर लेक जो है वो फ्रेश वाटर लेक नहीं है, वो एक सॉल्ट वाटर लेक है, ठीक है जी। चलो भीमताल भी एक सारी की सारी बाकी फ्रेश वाटर है, ये फ्रेश वाटर नहीं है, सॉल्ट वाटर लेक है, ठीक है। सुंदरी ट्रीज के यहाँ पर मैंग्रोव फॉरेस्ट में पाए जाते हैं, ठीक है। और इसमें लिखा है जामुन जो होता है ब्लड प्रेशर को, इसमें बताना कौन सा गलत है। जामुन ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए सही रहता है, ये बात सही है। नीम जो है होता है एंटीबैक्टीरियल होता है, दांत वगैरह भी करते हैं उससे, है ना, बहुत सारे लोग ब्रश करते हैं, सही बात है। दूसरा है कि जो कचनार है वो कि अस्थमा को क्योर करता है, ये भी बात सही है। बट ये बबूल का जो पॉइंट है आंखों को क्योर करता है, ये गलत है एकदम, ठीक है। नेक्स्ट है कि पॉपुलेशन में चेंज किन किन वजह से आता है। बर्थ रेट के बढ़ने घटने से आता है, डेथ रेट के बढ़ने घटने से आता है, माइग्रेशन के कम होने से ज़्यादा होने से, हाँ पॉपुलेशन में चेंज आता है, तो इसका answer है जी ऑल ऑफ दी अबव, ठीक है। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन क्या है कि which of the following point is related to democracy. अब कौन सा पॉइंट डेमोक्रेसी से रिलेटेड है, तो हम क्या करेंगे, पहले जो रिलेटेड नहीं लगते हम उसको हटा देंगे। तो इसमें लिखा है voting on the basis of religion, ये नहीं हो सकता, है ना। नॉट हैविंग एन इंडिपेंडेंट नहीं हो सकता, मतलब इलेक्शन कमीशन तो इंडिपेंडेंट होनी चाहिए, बट इसमें लिखा है नॉट, तो ये नहीं हो सकता। No having the election on the regular interval, नहीं, रेगुलर होनी चाहिए, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट जो है ना वो नहीं है related. Basically defeat of the ruling party in the last election ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो ये वाला answer है हमारा, ठीक। एलिमिनेशन जो गलत है उसको हटा दो पहले। एएनसी की फुल फॉर्म क्या है? You all know, African National Congress, ठीक है। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है कि पार्लियामेंट जो है वो कौन-कौन से काम करती है? चेंज करना एग्जिस्टिंग लॉ को, न्यू लॉ फ्रेम करना, अबॉलिश करना, ऑल ऑफ दीज को, ठीक है। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है हमारा कि नॉन एग्रीकल्चर एक्टिविटी बतानी है। ट्रांसपोर्ट टर्जरी है, ठीक है। Which of the following is not a non agriculture activity, यानी आपको एग्रीकल्चर एक्टिविटी बतानी है, तो आपको पता है टर्जरी में है। सेलिंग लैंड ये भी आप कह सकते हो टर्जरी में ही आएगा। शॉप कीपिंग बेसिकली ये भी टर्जरी में, ये हमारा प्राइमरी में होगा। एलिमिनेशन यूज़ किया मैंने, देखो वैसे अगर आप देखोगे ना डेयरी जो होता है वो non farming activity, non agriculture activity में बहुत सारे लोग इसको इंक्लूड करते हैं, ठीक है। बट क्योंकि ऑप्शन में हमारे पास यही ऑप्शन जो है वो थोड़ा सा सबसे ऑड है, तो इसकी वजह से हमने इसको चूज़ किया, ठीक है। ग्रीन रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? वीट और राइस के इंक्रीज इन प्रोडक्शन से रिलेटेड है। प्राइमरी सेक्टर का इसमें से कौन सा एग्जाम्पल नहीं है? इंश्योरेंस जो है वो टर्जरी सेक्टर का आता है, तो यानी प्राइमरी का नहीं है, तो इसका answer होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि टर्जरी में कौन सा आता है? ये आपको पता है ट्रांसपोर्ट आता है, agriculture primary, forestry primary, mining primary, ठीक है। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं कि पॉवर्टी के लिए चैलेंज क्या क्या है? Unemployment, child labour, literacy, all of the above, ठीक है। इसमें से कौन सा राशन कार्ड नहीं है? एपीएल भी कार्ड होता है, ठीक है, बीपीएल भी होता है, अंत्योदय कार्ड भी होता है, पीडीएस नहीं होता, पीडीएस तो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं कि ये नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट कब आया था? 2013 में आया था, ठीक है जी। I hope ये सारे के सारे क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गए हों और आपको पता चल ही गया होगा कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करना कितना इंपॉर्टेंट है। मैंने ना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इंग्लिश में भी अपलोड किया, हिंदी में भी, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और बाकी जो हमारे डिफरेंट चैनल है ना, I hope आपको पता हो कि हमारा मेन point study के अलावा बेसिकली मेन point study जो है वो मैं पढ़ाता हूँ यहाँ पर। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि क्लास टेंथ में आपको पता है कि फिर हमें और धमाका मचाना है। और बाकी जो मेन पॉइंट टेक वाला चैनल है जिसमें मैं ये बताता हूँ स्टूडेंट अर्न कैसे कर सकता है, वेबसाइट कैसे बना सकता है, एनिमेशन वीडियो कैसे बना के यूट्यूब पे कैसे अपलोड कर सकता है, दूसरे की वीडियो कॉपी करके यूट्यूब से कैसे आ, मतलब अपलोड करके अर्न कैसे कर सकता है, ये सारी सारी चीज़ें मैंने जो है वो मेन पॉइंट टेक पे बता रखी है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। और वेबसाइट की बात रही तो मैंने वेबसाइट जो है वो मेन point study की वेबसाइट बना रखी है। गूगल पे जाके लिखोगे ना मेन point study वेबसाइट आपके सामने आ जाएगी। और आप चाहो तो वहाँ पर सपोर्ट भी कर सकते हो मेन point study के चैनल को, यानी हमारे चैनल को, वेबसाइट को, ठीक है। एंड ये उन बच्चों के लिए नहीं है जो थोड़ा फाइनेंशियली स्टेबल नहीं है। अगर आप फाइनेंशियली स्टेबल हो, फैमिली फाइनेंशियली स्टेबल है, तभी सपोर्ट करना, बाकी ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। आप सपोर्ट नहीं भी करोगे तो भी चलेगा, बस अच्छे मार्क्स लाओ, आत्मा तृप्त हो जाएगी मेरी कि हाँ यार मेहनत सफल हुई, ठीक है। चलो, और बाकी जैसे मैंने बताया और भी है वैसे चैनल, जैसे मेन पॉइंट भरत कुमार खोरवाल हो गया, मेन पॉइंट गेमिंग हो गई, तो इन चैनल को भी सब्सक्राइब आप कर सकते हो। बाकी टेलीग्राम पे आपको पीडीएफ वगैरह मिल जाएगी मेन point study नाइन्थ पे, ठीक है। बाकी मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thanks for support, bye bye.